नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। मेरा नाम है jayvir shah और आपका स्वागत है Mech Learn to Earn YouTube channel पर। Aapke saval mere javab Part-3। unacademy से रिलेटेड हम सवाल लेंगे और उसके आंसर देंगे जो भी क्वेश्चन है यहाँ पर। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, परिणीति जी ने, परिणीति प्रीति जी, इनका नाम भी बहुत अच्छा है, इन्होंने लिखा है, सर unacademy पर लाइव क्लास के लिए ब्रॉडबैंड की जरूरत होती है क्या? मोबाइल से नहीं ले सकते क्लास? तो ये इनका क्वेश्चन है और इनका आंसर बहुत ही सिंपल है कि ब्रॉडबैंड कोई जरूरी नहीं है, नेटवर्क की स्पीड जरूरी है। और स्पीड कितनी होनी चाहिए? पिंग टाइम डिवाइडेड बाय 2। अब स्पीड यानी क्या? अपलोड स्पीड या डाउनलोड स्पीड, दोनों स्पीड, अपलोड भी और डाउनलोड भी। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपका पिंग टाइम 10 मिली सेकंड है तो स्पीड कितनी होनी चाहिए? पिंग टाइम डिवाइडेड बाय 2 यानी कि 5 एमबीपीएस, अपलोड भी और डाउनलोड भी। अगर आपका पिंग टाइम तीस एमबीपी, तीस मिली सेकंड है तो आपकी स्पीड कितनी होनी चाहिए? 15 एमबीपीएस। अगर आपका पिंग टाइम फिफ्टी, फाइव जीरो मिली सेकंड है तो आपका अपलोड एंड डाउनलोड स्पीड कितना होना चाहिए? 25 एमबीपीएस। ओके, तो it is very clear, ping time MS में जितना है उससे डिवाइडेड बाय 2 स्पीड होना चाहिए। या फिर आप ब्रॉडबैंड लगवा के करो या फिर आप, अ, बिना ब्रॉडबैंड के करो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, और मोबाइल से नहीं ले सकते क्लास, मोबाइल से नहीं ले सकते हैं। हाँ, मगर यहां पर भी मैं ऐसा बोलूंगा कि जो भी मोबाइल विंडोज को सपोर्ट करते हैं, विंडोज को सपोर्ट करते हैं, काफी सारे मोबाइल ऐसे भी हैं कि जो विंडोज को सपोर्ट करते हैं उसके अंदर चलेगा। जो भी मोबाइल एंड्रॉइड सपोर्ट करते हैं या मैक सपोर्ट करते हैं उसके अंदर नहीं चलेगा। So that is also clear. Next question देखते हैं। चलिए सर, अगर एक बार लाइक और, अ, आप भी, आपको, आपको भी रिक्वेस्ट करूंगा कि लाइक तो कर ही दीजिएगा इस वीडियो को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है निमिता जी शर्मा, सर अगर एक बार कोई डेमो वीडियो रिजेक्ट हो जाती है तो दोबारा सेम कंटेंट यूज कर सकते हैं और we can have to change whole content and new topic we need to take. अब इनका, अ, जो क्वेश्चन है बहुत वैलिड है और इस क्वेश्चन का मैं 100% सही आंसर दे सकता हूं, क्योंकि मेरे वीडियो 4 बार रिजेक्ट हुए थे और उसमें मैंने क्या किया था, पहली बार जो मैंने वीडियो बनाया था वो पीपीटी से बनाया था और इंग्लिश में बनाया था। फिर दूसरी बार मैंने जब वीडियो बनाया तब वो वही चीज, वही वीडियो पीपीटी वाला हिंदी में बनाया।
तो इससे हुआ क्या कि वही चीज मैं हिंदी में बना रहा हूं, अब पहले मैंने इंग्लिश में बनाया था। तो it depends upon your comments. Comments क्या लिखी गई है, हैंड राइटिंग की बात चल रही है कमेंट में, अगर, अगर ऐसी बात चल रही है तो मैं कहूंगा कि आपको पीपीटी से बनाना चाहिए, मगर कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप वही चीज दोबारा डेमो में लेते हैं तो, मगर बहुत अच्छा होगा कि आप कोई नया टॉपिक ले। क्यों? क्योंकि जो टॉपिक पे आपने, आपको रिजेक्शन मिला है ना, वो उस इवेल्यूटर के लिए बहुत कॉमन टॉपिक है। उस टॉपिक पे वीडियो उसने देखा है पहले भी, आपसे अच्छा वाला वीडियो देखा है, इसीलिए वो कन्विंस नहीं हो रहा है और आपके डेमो रिजेक्ट कर रहा है। तो उसको कन्विंस करने के लिए आपको कोई नया टॉपिक लेना चाहिए। That is the answer. तो इनको रिप्लाई कर देते हैं। रिप्लाई हो गया, बहुत फास्ट है आज रिप्लाई प्रोसेस हमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। परिणीति जी ने फिर से क्वेश्चन किया है, सर पेजेस अपलोड के बाद रिकॉर्डिंग कैसे करना है? सर पेजेस अपलोड के बाद रिकॉर्डिंग कैसे करना है? और ये क्वेश्चन किया है इन्होंने how to make PPT. Okay, pages upload करेंगे उसके बाद में रिकॉर्ड के लिए एक, अ, आइकॉन आएगा, तो वो रिकॉर्ड का आइकॉन आपको क्लिक करके ही रिकॉर्ड करना है वीडियो। तो ये तो बहुत, अ, कॉमन सा क्वेश्चन है। अगर फिर भी आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि unacademy पे डेमो वीडियो क्या आपने ये भी देख लिया है तो उस वीडियो को दूसरी बार देखें, उस वीडियो को दूसरी बार देखें, उसमें पूरा रिकॉर्ड कैसे करना है वो भी डिटेल मैंने दी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर पीपीटी में वॉइस रिकॉर्ड करना पड़ता है क्या? ये परिणीति जी, आपने अभी तक ये वीडियो के स्टेप फॉलो करके आपने unacademy educator ऐप में जाके आप डेमो दीजिए, वहां पर आप पीपीटी की बात नहीं करेंगे, पीपीटी अपलोड नहीं होगी, वहां पर जेपीजी फाइल अपलोड होगी। इस वीडियो में भी मैंने बताया है। और काफी सारे लोगों का क्वेश्चन ये भी था कि सर अभी ये जो है ना अपना कौन सी बात कर रहे हैं, केम स्कैनर, केम स्कैनर ऐप जो है वो बैंड हो गया है, करेक्ट? तो दूसरा कौन सा, अ, ऐप यूज करें? तो मैं उनके लिए आंसर देना चाहता हूं कि we flat करके एक ऐप है, we flat, we flat करके एक ऐप, उसको यूज कीजिए इंस्टेड ऑफ केम स्कैनर। सिर्फ आपको पेज के ऊपर वो चीज रखनी है और अपने आप वहां से एक जेपीजी फॉर्मेट प्रिपेयर होके आ जाती है, यानी पेज टेढ़ा मेढ़ा होगा तो भी वो केम स्कैनर की तरह ही एक स्ट्रेट लाइन में पेज को बना देगा। So V flat is the name of the application which is, which can be use instead of cam scanner. और इनका यहां पर आंसर होगा पीपीटी में वॉइस रिकॉर्ड कैसे करना है। पीपीटी में कोई वॉइस रिकॉर्ड नहीं करना है, आप ये वीडियो फॉलो कीजिए, वहां पर डेमो का ऑप्शन आएगा, डेमो में रिकॉर्ड करना है video. So that is the answer, very basic question. I hope you get the reply.
ओके, नेक्स्ट थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है और पढ़ते हैं। चलिए, सीखा जी ने लिखा है, hello sir, I like your videos very much, thank you madam. Sir मैंने, मैं गूगल फॉर्म जब फिल करती हूं पर जैसे ही हाईएस्ट क्वालिफिकेशन मार्कशीट अटैच करती हूं, जो भी मैंने फिल किया है पूरा फॉर्म ब्लैंक हो जाता है और एक फ्रेश फॉर्म सामने आ जाता है। मैं कई बार ट्राई कर चुकी हूं पर यही हो रहा है हर बार, बार बार। मैं फॉर्म कंप्लीट ही नहीं कर पा रही हूं, प्लीज हेल्प। अब ये जो कोई जो एरर है वो मोबाइल से रिलेटेड एरर है, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको यही लिंक उसी मेल आईडी में फॉरवर्ड करनी चाहिए जिस ईमेल आईडी से आपने लॉगिन किया था unacademy educator ऐप पर, और आपको वो ईमेल आईडी ओपन करना चाहिए पीसी में या लैपटॉप में, और लैपटॉप में जाके आप फिल कीजिए ये गूगल फॉर्म, आपकी ये तकलीफ नहीं होगी। I am feeling like मैंने कुछ <laughs> वो जादू मंत्र कर दिया है <laughs> मगर आंसर है भाई, लॉजिकल आंसर है, और लॉजिकल आंसर काम आते हैं सभी जगह पर। मैं अपना काम कर रहा हूं, मैं कोई आपको, कोई मैं आपसे ज्यादा नॉलेजेबल नहीं हूं, कोई आपसे ज्यादा दिमाग नहीं चलाता हूं। मुझे जो पता है तो मैं काफी लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा हूं, दैट्स इट। ओके, रीचा वर्मा जी लिखते हैं, सर मेरा रजिस्ट्रेशन तो डन बोल रहा है पर आईडी, यूजर नेम और पासवर्ड डाल रही हूं तो ही नहीं रहा, हो नहीं रहा। तो ये तो रीचा जी आपको मुझे मेल करना पड़ेगा। एक स्क्रीन रिकॉर्डर डाउनलोड कीजिए मोबाइल में, जितने भी लोग देख रहे हैं ना, अगर आपके पास ऐसी कोई स्पेसिफिक प्रॉब्लम आ रही है कि जो टेक्निकल एरर से रिलेटेड है, तो आप उस वीडियो को रिकॉर्ड कीजिए। उस रिकॉर्ड करने के बाद आप मुझे ईमेल आईडी पे फॉरवर्ड कीजिए। मेरा ईमेल आईडी मैं आ, बोल देता हूं, J A Y V I R Jayvir mechanical M E C H A A M E C H A N I C A L, J A Y V I R M E C H A N I C A L mechanical at the rate Gmail dot com. वहां पर आप मुझे स्क्रीन को रिकॉर्ड करके भेजिए ताकि मुझे पता चले कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। तो ये आंसर है इस क्वेश्चन का, जो कि आंसर तो नहीं बोल सकता हूं, मगर एक बार देखूंगा तो पता चलेगा कि कौन सी प्रॉब्लम है। अब आप बोलोगे कि मैं ये छोटी-छोटी बातों का ख्याल रख रहा हूं, तो मैं फ्रेंड्स इतना ही बोल दूं कि ये छोटी-छोटी बातों का ख्याल रखने की वजह से ही मेरी चैनल मोनेटाइज हुई है, तो मैं तो रखूंगा ही, ऐसी छोटी चीजों का ख्याल मुझे रखना ही है।
फिर से परिणीति जी का क्वेश्चन है, सर मैंने स्लाइड प्रिपेयर करके स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऐप से रिकॉर्ड कर ली स्लाइड, बट unacademy एड पे अपलोड नहीं हो रही है, उसमें पीपीटी मांग रहे हैं बट ये वीडियो फॉर्म में है, please help me. Parineeti ji, आपको मैं एक टिप्स देना चाहूंगा और सभी यूट्यूबर्स जो भी देख रहे हैं ना उनको एक टिप्स देना चाहूंगा। देखिए इन्होंने जो क्वेश्चन किया है ना वो मेरी चैनल का सबसे अच्छा वीडियो है। तो इस वीडियो को अगर आप पूरा नहीं देखेंगे, पूरा जस्टिफाई नहीं करेंगे तो आपको आंसर नहीं मिलेगा। अब ये वीडियो को छोड़िए, आपने जो पहले कमेंट किया था ना एक वीडियो पे, मैं आपको दिखा देता हूं। यहाँ पर देखिए ये वाला वीडियो unacademy demo वीडियो लिखा है यहाँ पर। इस वीडियो में तो मैंने स्टेप बाय स्टेप हर एक स्टेप को किस तरीके से ऐप में करना है वो सिखाया है। तो आप ये वीडियो को 1.5 टाइम स्पीड में देखिए या 2 टाइम स्पीड में देखिए। आप जो 3 डॉट्स आते हैं ना जब आप यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं तो उसको क्लिक कीजिए, नॉर्मल स्पीड की जगह पे 2x स्पीड में देखिए। तो ये 15-16 मिनट का वीडियो है, आपको 8 मिनट लगेगी और वो 8 मिनट खत्म होने के बाद आपके ये डाउट्स नहीं रहेंगे, क्योंकि आपने ये वीडियो कंप्लीट नहीं देखा है, इसीलिए क्वेश्चंस हो रहे हैं। और ना भी देखना वो जायज है क्योंकि 15-16 मिनट का वीडियो है, इतना कंसंट्रेशन लेवल सभी का नहीं होता है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि पूरा वीडियो देखिए, आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। मगर आपकी एक बात बहुत अच्छी है कि आप सारे क्वेश्चंस करते हैं और आप श्योरली unacademy पे सिलेक्ट होने वाले हैं। That is surety from my side. Okay, फिर है शंकर कुमार झा। शंकर कुमार झा कहते हैं हेलो जयेश जी। ओके सर, मेरा नाम जयवीर है, फिर भी आपने जयेश जी प्यार से बुलाया है तो thank you very much. Although I don't use YouTube often as I am preoccupied with my classes at Career Launcher and time. One of my friend asked me to apply at Unacademy as well. Hence to know about the process while browsing YouTube, I came across your channel. I must appreciate that you are imparting quality input to viewers. Kudos to you. Kudos sir. Thank you. Kudos Japanese word है ना, it's good thing ऐसा मुझे लग रहा है। Regarding my journey at Unacademy, almost process completed in 4 days. फिर लिखते हैं, अरे बाप रे, I placed demo on 20. Okay, ये तो पूरी कहानी है, ये तो पूरी सक्सेस स्टोरी है। चलो चलो छुपा देते हैं इसको, एक सक्सेस स्टोरी बना के नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके सामने लेके आऊंगा। So that's really good sir, thank you very much.
<laughs> छुपाने की और कुछ बात नहीं थी, ऐसा ही आपको मजाक कर रहा था। चलो राजवीर जी लिखते हैं, Rajveer Singh Rathore, thank you sir, I completed my demo with your help, now tell me what to do and how to do. अब क्या करना है और कैसे करना है। तो मैं आपको कह दूं कि जब आपका खत्म हो जाएगा डेमो, उसके बाद का सेकंड स्टेप मैं आपको कह दूं तो सेकंड स्टेप क्या होगा। देखिए यहां पर लिखा है unacademy 5 लेसन्स, तो आप unacademy 5 लेसन्स, अ, सर्च कीजिए, मेरा ये वीडियो मिल जाएगा आपको। इसमें लिखा ही हुआ है आफ्टर डेमो क्या करना है, आफ्टर डेमो क्या करना है। unacademy 5 लेसन्स लिखिए, मेरा चेहरा दिख रहा है या फिर बहुत सारे लोग होंगे, जिस किसी का भी वीडियो आप देखना चाहे पसंद करें उसको देखिए। आपको अगर मेरी लैंग्वेज समझ में आती है तो मेरी लैंग्वेज देखिए। और वो 5 लेसन्स आपको देने हैं, मीन्स शॉर्ट में बता दूं तो आपको 5 लेसन्स देने हैं, फिर आपको केवाईसी वेरीफाई करवाना है, फिर आपको गूगल फॉर्म फिलअप करना है, और गूगल फॉर्म सिलेक्ट होने के बाद आपको कॉल आएगा, उस कॉल का आंसर देंगे, उसके बाद में आपके लाइव क्लास स्टार्ट होने वाले हैं। ओके, राहुल शर्मा जी कह रहे हैं can you share your mobile number. Sorry sir, मैं मोबाइल नंबर शेयर नहीं कर सकता, मैंने ऑलरेडी ईमेल आईडी इसी वीडियो के अंदर शेयर कर दिया है, तो आप ईमेल आईडी पे मुझे रिप्लाई दीजिए। Mobile number is against the policy of YouTube. Sir 5 lessons को अप्रूवल मिलना में कितना टाइम लगता है? फिर से मैं टाइमलाइन बता देता हूं। डेमो को क्लियर होने में 3 दिन लगते हैं, केवाईसी को क्लियर होने में 3 दिन लगते हैं, 5 लेसन्स को क्लियर होने में 2 वीक लगते हैं, और गूगल फॉर्म को सिलेक्ट होने में 4 वीक लगते हैं। गूगल फॉर्म सिलेक्ट होने के बाद कॉल आने में 1 वीक लगता है। ये सारी मैक्सिमम लिमिट है, इससे मिनिमम में ही काम हो जाएगा। I am selected, congratulations, select हो चुके हैं तो congratulation. Sir please take my story, आप अपनी स्टोरी, अ, पॉइंटर, पॉइंट्रेल, पॉइंट्रेल क्लासेस, मेरे शायद प्रोनाउंसिएशन में कोई गलती होगी, पॉइंट्रेल क्लासेस प्लीज आप अप-, अपनी स्टोरी मुझे अपने ईमेल आईडी पे, मैंने जो ईमेल आईडी बताया इस वीडियो में, उस पे भेज दीजिए, आपसे रिक्वेस्ट है। और उसमें परमिशन भी दीजिएगा कि मैं आपकी स्टोरी को शेयर करूं। मेघना पारिक, सर unacademy से अभी तक कोई भी रिप्लाई नहीं आया है, मैंने 2-3 बार रिमाइंडर भी किया पर कुछ नहीं हुआ, मेरी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं आया, आप प्लीज कुछ तो हेल्प कीजिए ना। जी जरूर मैं हेल्प करूंगा, और आपको मैं कहूंगा कि आप तभी ही मैसेज करें, सुबह 11 से 1 बजे के बीच में मैसेज करें, और जब आपके रिप्रेजेंटेटिव, आप जिनसे बात करना चाहते हैं उनके सामने ग्रीन डॉट दिखे, वो अवेलेबल है ऐसा पता चले, तभी आप मैसेज करें, तो ही आपको रिप्लाई आएगा, वरना नहीं आएगा।
तो ये उसका आंसर रहा। और एक क्वेश्चन ले लेते हैं, बस फिर खत्म करते हैं ये आज का वीडियो। लंबा हो जाता है तो फिर बोरिंग लगता है। ओके सर, यूजर नेम में दूसरा भी नेम लिख सकते हैं, प्लीज रिप्लाई सर। आप चेंज कर सकते हैं नेम को, मगर यूजर नेम एक ही रहेगा, जो भी रहेगा फाइनल एक ही रहेगा, और आपकी unacademy की प्रोफाइल लिंक भी वही रहेगी, W W W dot unacademy dot com slash at the rate your user name. जो आप चेंज करेंगे तो चेंज हो जाएगा। चेंज कहां से करना है, आप unacademy educator ऐप में जाके प्रोफाइल में जाके चेंज कर सकते हैं इस चीज को। Okay, thank you very much and have a nice day friends.